Hello and welcome you all, मैं हूं Dhananjay. लगभग बीते चौबीस घंटे में भारत और Canada के बीच में डिप्लोमेटिक रिलेशंस इतने खराब हो गए हैं कि Canada और भारत दोनों को अपने अपने Diplomats को वापस बुलाने पड़े और लगभग हम कह सकते हैं कि हमारे पास ऑलमोस्ट हर घंटे भारत और Canada के बीच में जो डिप्लोमेटिक टेंशन बढ़ गया है, इसको लेके नए नए अपडेट्स आ रहे हैं। अब क्योंकि मामला इतना बड़ा है तो कहीं ना कहीं इसके पीछे वजह भी बड़े होंगे, तो इस वीडियो में हम कुछ पॉइंट्स को हाईलाइट करेंगे जिसके मदद से हमें एक रफ आइडिया मिल जाएगा कि एग्जैक्टली भारत और Canada के बीच में चल क्या रहा। और साथ ही भले ये जो डिप्लोमेटिक टेंशन है ये भारत और Canada के बीच में हो रहा, लेकिन इसके पीछे यू एस का एक बहुत बड़ा रोल है। इस बंदे का नाम है हरदीप सिंह निज्जर और पिछले साल जून के महीने में कुछ लोग आते हैं और हरदीप सिंह निज्जर को ब्रिटिश कोलंबिया में मार देते हैं। उसके कुछ दिनों के बाद गवर्नमेंट ऑफ Canada का भारत के ऊपर डायरेक्ट एलिगेशन होता है, जहां पे ये कहते हैं कि हरदीप सिंह निज्जर के असैसिनेशन के पीछे गवर्नमेंट ऑफ India का हाथ है। तब से लेके अब तक यानी कि ऑलमोस्ट इस साल के अक्टूबर तक गवर्नमेंट ऑफ India रिपीटेडली कहते रहे Canada से कि अगर आपके पास कोई भी क्रेडिबल इंफॉर्मेशन है तो वो आप शेयर करें हमारे साथ। लेकिन मल्टीपल ओकेजन्स में ऐसा हुआ कि Canada किसी भी तरीके से कोई भी डॉक्यूमेंट शेयर नहीं किया। और पिछले साल के अक्टूबर के महीने में जस्टिन ट्रूडो अपने पार्लियामेंट में ऑन रिकॉर्ड ये कहते हैं कि हरदीप सिंह निज्जर के असैसिनेशन के पीछे गवर्नमेंट ऑफ India का हाथ है, या स्पेसिफिकली हम कह ले तो रॉ एजेंट्स का हाथ है। तो उसके बाद भी भारत और Canada के बीच में जो डिप्लोमेटिक रिलेशन थे वो ऑलमोस्ट इतने ही खराब हो गए थे। और जहां तक बात किया जाए हरदीप सिंह निज्जर या ऐसे एंटी India एलिमेंट्स के बारे में, तो इनके बारे में कहा जाता है कि Canada बीते कुछ सालों में एक सेफ हेवन बन के निकला है उन सभी ग्रुप्स या ऑर्गेनाइजेशंस के लिए जो किसी भी तरीके से India के खिलाफ काम करते हैं। और अगर हम स्पेसिफिकली बात करें हरदीप सिंह निज्जर के बारे में, तो इसके खिलाफ खुद रेड कॉर्नर नोटिस इशू हो रखा था और जिस तरीके से ये Canada घुसता है इसका तरीका भी इलीगल था, यानी कि डॉक्यूमेंट को फॉर्ज करके ये घुसता है। तो हमारे सामने बहुत ही क्रेडिबल इंफॉर्मेशन है जिसको देख के या पढ़ के कोई भी कह सकता है कि जस्टिन ट्रूडो अपने पॉलिटिकल मजबूरी के कारण एंटी India ऑर्गेनाइजेशंस को सपोर्ट करते हैं। अब यहाँ पे दिमाग में एक सवाल आएगा कि क्या जस्टिन ट्रूडो हरदीप सिंह निज्जर को लेके इतना सेंसिटिव है? तो देखिए, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। जस्टिन ट्रूडो जिस पॉलिटिकल पार्टी को बिलोंग करते हैं इसका नाम है लिबरल पार्टी और इनके पास पार्लियामेंट में है टोटल एक सौ सत्तावन सीट्स और सरकार बनाने के लिए चाहिए एक सौ सत्तर सीट्स। तो बाकी का जो सीट्स है वो फुलफिल किया जाता है एन डी पी के द्वारा। एन डी पी का चीफ कौन है? तो जगमीत सिंह। जगमीत सिंह वही आदमी है जो खुलेआम एंटी India मूवमेंट को सपोर्ट करता है। तो अगर आपके पॉलिटिकल पार्टी को कोई भी आइडियोलॉजी वाला लोग सपोर्ट करते हैं या पार्टी सपोर्ट करते हैं तो वो पॉलिटिकल पार्टी किसी भी तरीके से अपने आइडियोलॉजी को पुश करेगा। और जस्टिन ट्रूडो का एक जो बहुत बड़ा वोट बैंक है Canada में वो हमारे सिख ग्रुप है। तो यहां से भी हमें एक चीज बहुत ही क्लियरली समझ में आ रहा कि जस्टिन ट्रूडो अगर भारत के साथ अपने डिप्लोमेटिक रिलेशन को खराब कर रहे हैं तो इसके पीछे सिर्फ और सिर्फ इनका एक पॉलिटिकल मोटिव है। और अगले साल के अक्टूबर के महीने में Canada में इलेक्शन होने वाले हैं, तो हम बहुत हद तक कह सकते हैं कि जस्टिन ट्रूडो के द्वारा जो अभी किया जा रहा ये इनका इलेक्शन का प्रिपरेशन है। अब क्योंकि बीते एक सालों से भारत और Canada के बीच में संबंध खराब थे, जहां पे जहां पे Canada रिपीटेडली ये कह रहा था कि हरदीप सिंह निज्जर के असैसिनेशन के पीछे गवर्नमेंट ऑफ India का हाथ। तो इन्हीं सब प्रोसेस में वो अपने हिसाब से इन्वेस्टिगेशन करता है और भारत के जो हाई कमिश्नर टू Canada हैं संजीव वर्मा सर, उनको भी ये दोषी ठहराता है, यानी कि पर्सन पर्सन्स ऑफ इंटरेस्ट ठहराता है। और इसी बीच और भी भारत के जो हाई रैंकिंग ऑफिशियल्स होते हैं उसको भी जिम्मेदार ठहराता है, जिसके रिप्लाई में गवर्नमेंट ऑफ India का कहना होता है कि हम किसी भी तरीके से जो Canada है इसके इन्वेस्टिगेशन को नहीं मानेंगे। और इन्हीं सब चीजों को देखते हुए गवर्नमेंट ऑफ India अपने डिप्लोमेट्स और हाई कमिश्नर को Canada से वापस बुला लेते हैं। लेकिन रॉयटर्स की माने तो रॉयटर्स का ये कहना है कि गवर्नमेंट ऑफ Canada हमारे जो डिप्लोमेट्स थे उनको ये कहे थे कि वो Canada से चले जाए, यानी कि जब गवर्नमेंट ऑफ India का ये अनाउंसमेंट हुआ कि वो अपने डिप्लोमेट्स या हाई कमिश्नर को बुला रहे हैं, उससे पहले एज पर रॉयटर्स का कहना है कि गवर्नमेंट ऑफ Canada उनको ऑलरेडी एक्सपेल्ड कर चुका था। और उसके बाद इन सभी में अगर हम वेस्टर्न मीडियाज को पढ़ेंगे तो ऐसा लगेगा कि वो एक कंप्लीट तरीके से Canada को सपोर्ट कर रहे हैं। तो यहाँ पे जो एज एन इंडियन मैं कहने का प्रयास कर रहा हूं वो ये है कि कभी भी अगर कोई भी वेस्टर्न कंट्रीज, खास करके जर्मनी हो गया, फ्रांस हो गया या इनफैक्ट यू एस हो गया, वैसे यू एस यूरोपियन कंट्रीज में नहीं आता है, अगर ये देश किसी भी तरीके से हमारा तारीफ करते हैं तो ये तारीफ कम करते हैं बल्कि अपना एक ग्राउंड सेट करते हैं। और हम इंडियंस इतना इमोशनल हैं कि इनके तारीफ मात्र से हम काफी खुश हो जाते हैं और हम और हम पीछे बीते हुए सारे जो इंसिडेंट्स होते हैं उसको भूल जाते हैं। और जहां तक बात किया जाए Canada में बढ़ते हुए एक्सट्रीमिज्म को लेके, तो साल दो हज़ार उन्नीस में बहुत ही स्पेसिफिक शब्दों में कहा गया था कि बीते कुछ सालों में Canada में सिख एक्सट्रीमिज्म बढ़ा है, जिसके बाद क्या होता है, एक मैसिव एक गवर्नमेंट के अंदर प्रोटेस्ट होता है, जिसके बाद जो सिख वर्ड है उसको रिप्लेस करके सिर्फ एक्सट्रीमिज्म वर्ड छोड़ दिया जाता है। और अगर हम बात करें तो फिलहाल जो भारत और Canada के बीच में डिप्लोमेटिक टेंशन बढ़ा है, इसके पीछे यू एस का इन्वॉल्वमेंट कैसे है, तो यू एस और Canada फाइव आईज ग्रुप का हिस्सा है, यानी कि ये एक ऐसा ग्रुप है जिसमें Canada है, यू एस है, न्यूजीलैंड है, ऑस्ट्रेलिया है, यू के है, ये सभी देश एक ग्रुप बना के हैं जहां पे ये इंटेलिजेंस शेयरिंग करते हैं। तो इसके पहले जस्टिन ट्रूडो पिछले साल अक्टूबर के महीने में जब वो पार्लियामेंट में कहते हैं कि इन सभी के पीछे गवर्नमेंट ऑफ India का हाथ है, तो उसके पीछे एक जो स्ट्रॉन्ग बैकिंग था वो गवर्नमेंट ऑफ यू एस के द्वारा दिया गया था, जहां पे बढ़ चढ़कर गवर्नमेंट ऑफ Canada और यू एस भारत को प्रेशराइज करते हैं कि किसी भी तरीके से अगर कोई भी फॉरेन सॉइल में किसी भी गवर्नमेंट का कोई भी रोल होता है किलिंग में तो उसको बिल्कुल भी एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। ये अपने आप में कितनी बड़ी आयरनी है कि Canada और यू एस जो खुद अगर आप देखेंगे जो प्रेजेंट सिचुएशन हो रखा है मिडिल ईस्ट में, इसके पीछे यू एस का कितना बड़ा इन्वॉल्वमेंट है। और शायद बीते एक सालों में कोई भी ऐसा दिन नहीं गया होगा जिस दिन इनोसेंट लोगों की जान नहीं गई हो। So again as an Indian हमारे लिए जरूरी होता है कि जब भी हम किसी देश को सपोर्ट एक्सटेंड करें तो एटलीस्ट हमारे पास उस सब्जेक्ट के बारे में जानकारी हो। ये वही यू एस है जो हथियार बेच बेच के पूरे दुनिया में वायलेंस क्रिएट करता है, और ये वही यू एस है जो एक तरफ अपने हिसाब से अपने जो अलाइज है उसको प्रोटेक्ट करता है। और जहां तक बात किया जाए गवर्नमेंट ऑफ india के बारे में, तो ये हमारे लिए काफी एक इंटरेस्टिंग मोमेंट क्रिएट किया है, जहां पे ये देखना काफी इंटरेस्टिंग होगा हमारे लिए कि हम किस तरीके से अपने आप को डिफेंड करें। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Goodbye.